एल्विश यादव ने दिया हेटर्स को जवाब मनीशा के सपोर्ट में उत्रे एल्विश वेल क्या है पूरी खबर आईए जानते हैं इस रिपोर्ट में एल्विश यादव बिग बॉस ओटी टी के सीजन टू के विनर बने हैं शो के अंदर एल्विश यादव को काफी जादा पॉपुलारिटी मिली और शो में उनका बॉंड मनीशा राने के साथ भी काफी स्ट्रॉंग देखा गया पर जैसे ही शो खत्म हुई उसके बाद मनीश और एल्विश की मुला कात भोती नजर नहीं आई जिसे लेकर फैंस ने दोनों से ये अपील की कि जल्द ही रियूनियन करो और अब कुछी दिनों पहले एल्विश और मनीशा का रियूनियन हुआ इस दौरान दोनों ने चंडीगड में एक हर्यानवी म्यूसिक विडियो शूट किया पर जहां एल्विशा के फैंस बेहद हैपी हुएं वहीं अभिशेक और मनीशा के फैंस विसे देख कर सैड हो गये उन्होंने मनीशा पर ये इलजाम लगाना शुरू कर दिया कि उन्होंने अभिशेक के साथ काम नहीं किया अभिशेक के म्यूसिक वीडियो को रिजेक्ट किया और वो सिर्फ पैसों के पीछे भागती हैं उन्हें बड़ा ब्रैंड चाहिए इन्ही सब हेट कॉमेंट्स के बीच अब एलविश यादव ने मनीशा को सपोर्ट करते हुए उन हेटर्स को करारा जवाब दे डाला है एलविश यादव ने रीसेंट एक व्लॉग शेयर किया जिसमें उन्होंने मनीशा को लेकर काफी सारी बाते की उन्होंने कहा कि मनीशा के साथ उनका जो म्यूजिक वीडियो हुआ था उसके लिए मैंने और मेरी टीम ने मनीशा को अप्रोच किया और मनीशा इस वीडियो को क करने के लिए तयार हो गए। वहीं अगर बात करें मनीशा रानिकी तो मनीशा पर ये इल्जाम लगा है जब उन्होंने अभिशेग के म्यूजिक वीडियो को रिजेक्ट कर दिया था। मनीशा ने अपने व्लॉग में आकर इस पर खुलकर बात भी की थी, उन्होंने बताया था कि उन्होंने वीडियो नहीं reject किया है मनीशा ने अपने व्लॉग में कहा कि जब उन्हें इस बात की जायनकारी मिली कि अभिशेग की टीम ने उन्हें म्यूजिक वीडियो के लिए अप्रोच किया है तो उन्होंने अपनी टीम से साफ साफ कह दिया कि अगर अभिशेक की बात है तो मैं कोई ब्रैंड और कुछ नहीं देखूंगी यहाँ सिर्फ घर वाली बात है तो यहाँ मैं कुछ भी देखूंगी नहीं बस मुझे अभिशेक के साथ काम करना है और जब मनीशा की team ने अभिषेक के team के साथ contact किया तो अभिषेक की team के साथ कोई reward नहीं आया धी दूसरी तरफ देखा जाए तो Elvis की team ने मनीशा को अप्रोच किया और मनीशा ने काम के लिए हामि भर दी वेल जिस तरीके से एलविश ने आकर इस पूरे मैटर पर अपना रियाक्शन दिया है और उन्होंने सपोर्ट करते हुए ये दिखाया कि मनीशा लालची नहीं है पैसे के पीछे वो नहीं भागती है और अगर ऐसा होता तो वो उनके साथ भी काम क्यों करती वो उनके साथ भ जरीके सरूपताइब